नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। तो दोस्तों वीडियो के अंदर बात करेंगे आज यानी मंगलवार 8 अक्टूबर 2019 को किस तरह से राजस्थान के लगभग सभी 33 जिलों के अंदर जो मौसम रह सकता है इसके बारे में। और दोस्तों आपको बता दूं कि अभी जो है वो बारिश की गतिविधियां आज भी कुछ ज़िलों के अंदर हो सकती है, तो किस तरह से आपको जो है वो सावधान रहना चाहिए, किन किन ज़िलों के अंदर आप जो है वो फसल कटाई शुरू कर सकते हैं या फिर बारिश की किस तरह की स्थितियां रह सकती है, मौसम की किस तरह की स्थितियां रह सकती है आगे आने वाले लगभग 12 से 24 घंटों के अंदर, इसके बारे में बताने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना ताकि अगर आपके एरिया के अंदर भी बारिश का अनुमान लगाया गया है या किस तरह का मौसम रहने वाला है इसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल पाए। और साथ ही दोस्तों ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि अभी ये जो मानसूनी सीज़न है ये लगभग आपको पता है कि 2019 का जो मानसूनी सीज़न है वो कंप्लीट होने वाला है। तो इसके बाद में फिर से कब से जो है वो अभी बारिश की गतिविधियां राजस्थान के अंदर शुरू हो सकती है इसके बारे में बताने की कोशिश करूंगा। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से मौसम जो है वो आज विभिन्न ज़िलों के अंदर रह सकता है। तो देखिए दोस्त, बात ये है कि अभी जो नमी वाली हवाएं हैं वो काफ़ी कम मात्रा के अंदर राजस्थान के अंदर जो है वो आ रही है। और कारण ये है कि एक जो एंटी साइक्लोन है वो भी राजस्थान के अंदर जो है वो अभी विकसित होना शुरू हो गया है, जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि पिछले अगर बात करें 12 से 24 घंटों के अंदर तो मौसम जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो आप कह सकते हैं कि शुष्क हो गया है। अभी अगर बात करें तो जो मानसूनी ट्रफ है या जो मानसूनी रेखा है वो लगभग जो है वो राजस्थान के अंदर ही है अभी अभी, लेकिन अभी जो है वो लगभग 24 घंटों के अंदर monsoon की जो विदाई है वो शुरू हो जाएगी। यहाँ पर अगर बात करें सबसे पहले उत्तरी राजस्थान के अंदर तो यहाँ पर गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू इन ज़िलों के अंदर लगभग जो मौसम है वो शुष्क हो रहने की उम्मीद है। आज जो है वो लगभग इन सभी ज़िलों के अंदर जो मौसम है वो शुष्क हो जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करें जो तापमान है उसके अंदर भी जो है वो वृद्धि हो सकती है, यानी तापमान के अंदर धीरे धीरे अभी जो है वो बढ़ोतरी होगी आगे आने वाले लगभग 2-3 दिनों तक, जिससे कि लगभग जो है वो 3-4 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान जो है वो बढ़ सकता है। हालांकि 1-2% क्षेत्रों के ऊपर यहाँ पर भी आपको जो है वो हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। तो अगर यहाँ पर आप फसल कटाई करना चाहते हैं तो आप एहतियात के तौर पे जो है वो लगभग 12 से 24 घंटों का इंतज़ार करने के बाद में, यानी कल से जो है वो फसल की कटाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ में जैसलमेर, बीका, बाड़मेर के कुछ क्षेत्रों के अंदर बात करें तो हल्की बौछारें यहाँ पर भी गिर सकती है। तो यहाँ पे दोस्तों बात करें तो अभी आपको शायद लगभग जो है वो 24 घंटे और इंतज़ार करना चाहिए। साथ ही साथ जोधपुर के अंदर भी जो है वो बात करें तो लगभग मौसम जो है वो शुष्क बने रहने की उम्मीद है। साथ ही साथ बात करें जालोर, सिरोही, उदयपुर, तो इन जिलों के अंदर आज भी जो है वो हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान मौसम विभाग के द्वारा लगाया गया है। तो यहाँ पर अगर फस, फसल कटाई की बात करें तो थोड़ा अभी आपको जो है वो एक से दो दिन और इंतज़ार करना पड़ सकता है। यहाँ पर लगभग जो है वो दस से एक तारीख तक जो बारिश की गतिविधियाँ हैं वो छिटपुट बारिश के रूप में, कभी जो है वो हल्की से मध्यम बारिश के रूप में जो है वो जारी रह सकती है। यानी अभी बात करें जालोर, सिरोही और ख़ासतौर से उदयपुर, सिरोही, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, तो इन ज़िलों के अंदर बात करें तो यहाँ पर अभी भी जो है वो लगभग 10 से 12 तारीख तक जो बारिश की गतिविधियाँ हैं वो जो है वो रुक रुक कर जारी रह सकती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ज़रूर इंतज़ार करना चाहिए। साथ ही साथ चित्तौड़गढ़ और राजसमंद ज़िले की भी बात करें तो यहाँ पर भी अभी भी जो है वो बारिश की गतिविधियाँ बनी रह सकती है। बात करें यहाँ पे अगर हाड़ौती क्षेत्र की, तो हाड़ौती क्षेत्र के अंदर भी हल्की से मध्यम बारिश, छिटपुट बारिश कुछ स्थानों के ऊपर हो सकती है। हालांकि बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश की यहाँ पर संभावना नहीं जताई गई है। यानी झालावाड़ के अंदर, कोटा, बूंदी, बारां, इन जिलों के अंदर जो है वो हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान आगे आने वाले लगभग 12 से 24 घंटों के अंदर लगाया गया है। साथ ही साथ बात करें यहाँ पर अगर हम भीलवाड़ा की, तो भीलवाड़ा के अंदर भी हल्की छिटपुट बारिश हो सकती है। अजमेर क्षेत्र के अंदर भी हल्की बारिश का अनुमान लगाया गया है। यानी दोस्तों बात करें तो अरावली रेंज के जितने भी यहाँ पे जो ज़िले हैं, चाहे आप यहाँ पे जालोर, सिरोही, पाली, साथ ही साथ अजमेर वगैरह की बात करें तो यहाँ पर अभी जो है वो बारिश की गतिविधियाँ जारी रह सकती है। जयपुर और आसपास के क्षेत्रों के अंदर बात करें तो केवल कुछ स्थानों के ऊपर जो है वो छिटपुट बारिश हो सकती है। ऐसे काफ़ी कम स्थान रहने की उम्मीद है जहाँ पर बारिश हो। अधिकतर स्थानों के ऊपर जयपुर, दौसा, साथ ही साथ अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर, इन सभी जिलों के अंदर बात करें तो मौसम लगभग शुष्क रहेगा। टोंक के अंदर जो है वो हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो सकती है। नागौर के अंदर अधिकतर स्थानों के ऊपर जो मौसम है वो शुष्क बने रहने का अनुमान है। साथ ही साथ झुंझुनू के अंदर, सीकर और अलवर के अंदर भी अभी जो है वो लगभग मौसम जो है वो शुष्क हो जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि लगभग 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो monsoon की विदाई शुरू हो सकती है और लगभग जो है वो 10 से 12 तारीख तक अगर बात करें तो लगभग पूरे राजस्थान से monsoon जो है वो लौट जाएगा। इसके बाद में अगर बात करें बारिश की गतिविधियां शुरू होने की, तो लगभग जो है वो एक महीने का इंतज़ार जो है वो करना पड़ सकता है। और यहाँ पर अरब सागर के अंदर जो भी तूफ़ान बनते हैं तो उसकी वजह से हो सकता है कि कुछ स्थानों के ऊपर आपको जो है वो नवंबर के अंदर भारी बारिश भी देखने को मिले, ओलावृष्टि भी देखने को मिले। सर्दी के मौसम में जिसे जो है वो सामान्य भाषा के अंदर मावठ भी कहा जाता है राजस्थान के अंदर, तो उसका प्रभाव जो है वो ख़ास तौर से बात करें तो यहाँ पर गंगानगर, बीकानेर, साथ ही साथ जैसलमेर के कुछ क्षेत्रों के अंदर, नागौर, चूरू और साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो झुंझुनू, हनुमानगढ़, यानी उत्तरी राजस्थान के अंदर, जयपुर वगैरह के अंदर, यानी उत्तरी और मध्य राजस्थान के अंदर आपको देखने को जो है वो मिल सकता है। तो इसके बारे में भी अपडेट्स जो है वो आगे आने वाले समय के अंदर देने की कोशिश करूँगा। तो उम्मीद करूँगा कि आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई होगी। फिलहाल वीडियो को पूरा देखने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।